तो चलो फटाफट से शुरू करते हैं। पांच इंपॉर्टेंट टिप्स Physical Chemistry के, एक एक करके दूंगा, लेकिन उससे पहले आप लोग अपनी कॉपी पेन ले लीजिए, साथ में ध्यान से इसको सुनिएगा कि मैं क्या बोलने वाला हूँ। सो, पहला पॉइंट ये कि इररिलेवेंट टॉपिक नहीं करने। इसके लिए आप एनटीए की साइट पे जाओ, अपना केमिस्ट्री का पूरा सिलेबस डाउनलोड करो, Physical Chemistry का सिलेबस भी ध्यान से देखो। अब दूसरे, मेरा सेकंड टिप क्या था कि आप लोग पूरे चैप्टर आपको करने हैं और Physical Chemistry का हर एक टॉपिक आपको करके जाना है। ये हार्ड है, ये ईजी है करके छोड़ मत देना, ठीक है। तो सेकंड टिप हो गया। Now will talk about third tip. सब थर्ड टिप क्या है, जरा उस पर गौर करो। We talking about Physical Chemistry. क्या खास बात है Physical Chemistry की जो इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक से Physical Chemistry को अलग बनाता है, that is calculation part and units. Basically सबसे ज्यादा डर अगर हमको लगता है वो कैलकुलेशन से लगता है, सही है। इंपॉर्टेंट बात, हमारे कैलकुलेशन के टाइम पे हम लोग यूनिट्स के ऊपर ध्यान ही नहीं देते। ज्यादातर बच्चों की प्रॉब्लम है कि Physical Chemistry में वो यूनिट्स पे ध्यान ही नहीं देते। सो कैलकुलेशन और यूनिट पे, यूनिट स्पेशली उन पे ज्यादा ध्यान दो Physical Chemistry में। अब उसके बाद आते हैं, उसके बाद क्या करना, वो प्रैक्टिस करो बैठ के। सबसे पहले आप एनसीईआरटी क्वेश्चन निकालो, जो एनसीईआरटी के पीछे एक्सरसाइज में दे रखे हैं उन सारे क्वेश्चन को सोल्व करो। एनसीईआरटी के क्वेश्चन सारे छांट डालो, एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चन कर लो। अब उसके बाद क्या है, जब आपने वो क्वेश्चन कर लिए तो फिर आपके पास एक अच्छी बुक होनी चाहिए। Physical Chemistry में आपसे कहूंगा कि एनसीईआरटी के अलावा आपके पास बुक होनी चाहिए। इनफैक्ट दो, पहली बुक आपके पास होनी चाहिए कि पिछले पंद्रह साल के NEET के या फिर पिछले पंद्रह साल के जेईई के पेपर की बुक आपके पास होनी चाहिए, जाके खरीद के लेके आओ। अब कई बच्चे ऐसे प्रीवियस ईयर पेपर की जब बुक लेने जाते हैं तो अलग अलग पैटर्न में मिलती है। मैं आपसे कहता हूँ चैप्टर वाइज बुक खरीद के लेके आना। टॉपिक्स बताता हूँ जो आपको कवर करने चाहिए। Physical Chemistry में सब लोग नोट डाउन करो। Mole concept number one, structure of atom number two, thermodynamic number three and equilibrium number four. ये चार चैप्टर हो गए इलेवंथ स्टैंडर्ड से, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये चार चैप्टर इलेवंथ से, दोबारा बोल देता हूँ, मोल कॉन्सेप्ट, मोल कॉन्सेप्ट के बाद structure of atom, equilibrium and thermodynamic, चार चैप्टर हो गए। फिर आ जाओ ट्वेल्थ से। ट्वेल्थ से सबसे पहले सॉलिड स्टेट, जो कि आजकल बेसिकली गैस स्टेट के साथ चला गया, तो सॉलिड स्टेट, दूसरा सॉल्यूशन, तीसरा केमिकल काइनेटिक्स एंड चौथा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, ठीक है। लेकिन आपको सारे चैप्टर कवर करके जाने। ये चार चार टोटल आठ चैप्टर मैंने बताया जो वाकई में बहुत इंपॉर्टेंट है, इन पे तो आपको पूरा गौर करना है। और ये आठ जो चैप्टर बेसिकली इलेवंथ और ट्वेल्थ के, आप मान के चलिए कि इस पे सेवेंटी एटी परसेंट आपका कवर हो गया, फिर बीस परसेंट है आपका, ठीक है। सो ये आपके चैप्टर्स हो गए। तो ओवरऑल जो मैंने समरी कर देता हूँ एक बार, जो बच्चे अभी नए ज्वाइन किए हैं, सबसे पहले तो समराइज करने से पहले आप please hit the like button, और दूसरा नीचे एक रेड कलर में लिखा हुआ है सब्सक्राइब, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया मेरे प्यारे बच्चों तो सब्सक्राइब कर लो। It's a request from my side. जाते जाते मैं आपको गाना सुनाऊंगा, लेकिन उससे पहले प्यारा सा हिट लाइक बटन, और ये आपका जो लाइक बटन होता है ना बेसिकली वो हमें बहुत हिम्मत देता है, so do it right now. और सब्सक्राइब कर लो चैनल को, और वीडियो को उन बच्चों को शेयर करो जो कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते। चलो मैं आप लोगों को रिवाइज करवा देता हूँ कि सबसे नंबर वन पे क्या करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, बिल्कुल सिलेबस आप नोट डाउन डाउनलोड कर लो एनटीए की साइट से। दूसरा सभी चैप्टर आपको करना है, चाहे कोई भी चैप्टर हो, सरफेस केमिस्ट्री से लेकर सब चैप्टर आपको कंप्लीट करना है। फिर उसके बाद आप कैलकुलेशन पे पूरा अच्छे से ध्यान दो, कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करो, छोड़ो मत। आपकी लगातार प्रैक्टिस आपको और ज्यादा जुझारू बनाएगी, कैलकुलेशन करने में यूनिट्स का इस्तेमाल करना सिखाएगी। इमेजिनेशन पावर को यूज करो Physical Chemistry में। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो कि हम इमेजिन करते ही नहीं है, इमेजिन नहीं करते तो कॉन्सेप्ट कैसे समझ में आएंगे। और उसके अलावा जितनी ज्यादा प्रैक्टिस कर सकते हो उतनी ज्यादा प्रैक्टिस करो। बुक्स को स्मार्टली यूज़ करो, ज़्यादा बुक्स मत रखो, तीन बुक्स रखो बहुत है, एनसीईआरटी, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर और पी बहादुर जो मैं यूज़ करता हूँ, अदरवाइज आप पे डिपेंड करता है। सो, चलिए गाइस, बहुत तेज बारिश हो रही है बैंगलोर में, आई थिंक मेरा कनेक्शन कभी भी कट सकता है, लेकिन मैं आपके साथ तो हमेशा कनेक्टेड हूँ। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपसे आपके साथ हमेशा कनेक्टेड रहूँ तो आपको उसके लिए क्या करना है? येस ऑफ कोर्स मेरे प्यारे बच्चों, आपको उसके लिए क्या करना है, हाँ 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 यस, चैनल को सब्सक्राइब करना है और सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक भी नहीं किया है, और हिट द लाइक बटन।